Welcome back everyone. इस एपिसोड में बात करेंगे Radhika Jeweltech ltd के बारे में एंड, uh, इनके जो स्टोर्स हैं वो शायद Radhika jewellers के अंडर, uh, फ्लैग नेम है उनका। मार्केट कैप 753 करोड़ का है, डेट टू इक्विटी 0.21 पे है, पेग रेशियो 0.72 है। पेग रेशियो तो एक अच्छा यहाँ पे मेट्रिक देखने को मिल रहा है अगर हम लोग सिर्फ प्योरली इसकी बात करें। R O C, R O E comparatively अच्छे हैं कंपनी के। सेल्स ग्रोथ लास्ट 3 इयर्स की क्वाइट हेल्दी है एंड अगर हम लोग देखते हैं जितने भी ये ज्वेलरी वाले शेयर्स हैं उनके सेल्स के अंदर एक अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिली है। लास्ट क्वार्टर इनके लिए बहुत अच्छा होता है, इंडिया के अंदर बहुत बढ़िया बढ़िया त्यौहार होते हैं, धनतेरस, दिवाली, तो वो एक चीज़ है। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो यहाँ पे आपके स्क्रीन पर है इस कंपनी का, लगभग सारे ही कंपनीज के पास में सिमिलर रहता है। कंपनी का जो बिजनेस है वो यहाँ पे 98% pure gold and gold jewellery से आया था, while the rest of 2% was sales of loose diamond and diamond jewellery से बाकी का बिजनेस आया था यहाँ पे कंपनी का। बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले क्वार्टरली सेल्स की। सेल्स के अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिली, जैसा हम लोग यहाँ पर बात कर रहे थे। अभी इस मार्केट के अंदर और बड़े प्लेयर्स भी आए हैं, बट I tell you कि मैं क्या सोचता हूँ, अ, पर्सनली इस इंडस्ट्री के अंदर ज्वेलरी एक ट्रस्ट का केस होता है। आप हमेशा ज्वेलरी उसी से खरीदना पसंद करेंगे जिससे आपको ट्रस्ट है एंड इसकी वजह से अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट बहुत बड़ी है इंडिया के अंदर, ज्वेलरी सेगमेंट के अंदर, गोल्ड सेगमेंट के अंदर। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये आती है जो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि अगर आप, अ, ऐसी, अगर आपने किसी भी कंपनी में निवेश करना है तो आप ऐसी कंपनी में निवेश करें जो रीजन का विनर है, तो आपके जो चांसेस हैं वो बेटर हैं विनिंग के as compare to buying a company जो सिर्फ 750 करोड़ का वैल्यूएशन रखते हो। बिकॉज नज़र ऐसा आता है कि इन्होंने रिसेंटली ही यहाँ पे जॉब करना चालू किया ऑन मार्केटिंग एंड एवरीथिंग। अगर आप लास्ट क्वार्टर्स के सेल्स देखेंगे तो वो कंपैरेटिवली थोड़े से डाउन साइड पर थे, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात कर रहे हैं, बिकॉज ये एक हाई ग्रोथ पीरियड रहता है। अब अगर कंपनी इस जर्नी को मेंटेन कर पाती है तो वो बहुत अच्छा पॉइंट होगा यहाँ से एंड वो एक हमेशा अच्छा पॉइंट होता है। बट इन एंड आउट मुझे लगता है कि अगर आप किसी भी ज्वेलरी बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो it's better to go with players जो और तेज़ी से मार्केट शेयर को कैप्चर कर रहे हैं rather than going with small players. ये हमारा मानना है ज्वेलरी के केस में। अदरवाइज आपको पता है मुझे स्मॉल कैप कंपनीज ही ज़्यादा पसंद आती है। 2021 में 137 करोड़ के सेल थे, 2022 में 233, 2023 में 313 करोड़। तो लास्ट 3 इयर्स के अंदर सेल्स ग्रोथ अच्छे आए हैं कंपनी के। ट्रेलिंग 12 मंथ्स में वो सेल्स मेंटेन हो रहे हैं, मार्जिन सिमिलर है जितने बड़े प्लेयर्स के रहते हैं। 30 करोड़ के अराउंड 2.52 रुपीज़ का ईपीएस बनाया है यहाँ पर कंपनी ने। 50 करोड़ के बोरिंग्स हैं और उसके अगेंस्ट में 214 करोड़ के रिजर्व्स हैं। शॉर्ट टर्म बोरिंग्स को उन्होंने ऐड किया है यहाँ पे। सर्टनली जैसे हम लोग बात कर रहे थे कि इनके सेल्स ग्रोथ भी आए तो कंपनी कहीं ना कहीं एक्सपेंस, अ, कर ही रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे आपके स्क्रीन पर है। पब्लिक के पास में 36% ऑफ द कंपनी है, उसमें भी आप देख सकते हैं जो इन्वेस्टर्स एंड कंपनीज यहाँ पे इसे होल्ड करते हैं। अच्छा खासा नाम आपको देखने को मिल रहा है and these all are H N I probably because एक कंपनी में वन परसेंट ज़्यादा होल्ड करते हैं। छब्बीस मई 2023 को लास्ट स्टॉक स्प्लिट हमें देखने को मिला था। Radhika Jeweltech के अंदर एक ये न्यूज़ ज़रूर आके पढ़े, market might still lack some conviction on Radhika Jeweltech limited even after 25% share price boost, and ये इसी जनवरी की न्यूज़ है, तो you will have good insights around the fundamentals of the company. यहाँ पे चैनल पैटर्न के साथ में स्टॉक नीचे जा रहा था एंड एक लेवल ज़रूर ऐसा आता है जब ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन का फेज आता है एंड वो आया बट डिसाइसिव नहीं था बिकॉज क्लोजिंग तो मिली ऊपर बट वॉल्यूम्स ने सपोर्ट नहीं किया एंड वापस से जो है डाउन साइड जर्नी यहाँ पे हमें कंटिन्यू होती हुई नजर आ रही है। अगर वापस से जोन के अंदर आता है तो फिर से चैनल पैटर्न जो है वैलिड हो जाएगा। यहाँ से नेक्स्ट जोन की बात करें तो जो रेजिस्टेंस बैंड है वो 54.45 से लेके 39.55 तक है। क्यों मैं बड़ा बैंड ले रहा हूँ मैं आपको बताता हूँ, बिकॉज यहाँ पे एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न रहा है। राउंडिंग बॉटम पैटर्न अगर ब्रेक होता है तो जो ब्रेकडाउन्स होते हैं वो कंपैरेटिवली सॉलिड हो सकते हैं, तो वो एक चीज़ आपको कंसिडर करके चलना चाहिए। एंड देखो, किसी ने भी अगर बाइंग करनी होगी, मैं आपको आइडली बताता हूँ, किसी ने भी अगर बाइंग करनी होगी, जो सबसे अच्छा मेथड हम लोग पढ़ते हैं दैट इज़ कि आप इनिशियल पोजीशन सौ रुपये मान लीजिए तो बीस रुपये यहाँ पे डालें, इसके बाद ये जो जोन आएगा यहाँ पे अनदर twenty five thirty rupees add करने चाहिए। एंड ये जो आपको लगता है ये सपोर्ट अच्छा है, यहाँ से स्टॉक स्लाइड डाउन करने के चांसेस कम है, तो यहाँ पे बाकी के पोजीशंस ऐड होते हैं। जनरली हम लोगों ने ये सीखा है। इसके अलावा अगर यहीं से मान लो रिवर्सल आ जाते हैं तो फिर ब्रेकआउट आ जाए उसके बाद में पोजीशंस ऐड करने ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। अगर आप बुक्स पढ़ेंगे इन्वेस्टिंग के अराउंड तो उनमें भी सेम सिमिलर स्ट्रैटेजीज को बताया जाता है। अगर आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग एवरेजिंग करके करनी है तो काफ़ी सारी बुक्स में तो कहते हैं बस अगर कंपनी अच्छी है डायरेक्ट खरीद लो, पाँच साल बाद देखोगे रिटर्न बन जाएगा। तो इट्स लॉट ऑफ थिंग्स जो आपको पढ़नी चाहिए। But one of my favourite books one of on the Wall Street, अगर आपको कभी टाइम मिले तो ज़रूर पढ़ें। पीटर लिंच की, वो फंड मैनेजर थे एंड उन्होंने बहुत अच्छे इंसाइट्स दिए हैं कंपनी के अराउंड, उसे पढ़ सकते हैं आप। एनीवेज, यहाँ पे coming back to the topic, momentum continue होता हुआ नजर आ सकता है 73.50 के ऊपर, बट उसके पॉसिबिलिटीज अभी के लेवल से तो कम नजर आ रहे हैं। अभी जो है कि सपोर्ट रीजन बहुत पास में नजर आता है 54.45 पचपन रुपए के करीब, एंड ये बीट होता तो इसके बाद देखते हैं किस लेवल तक स्टॉक हेड होता है। But that's it, I hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, and I will see you guys in the next one.